तो एलो फ्रेंग कैसे हैं दोस्तों आज मैं आपको दोस्तों सेमसंग मोबाइल में जो Bixby होता है Bixby के अंदर के कमाल के hidden feature बताने वालों जो की बहुती काम के ये feature है क्या ये hidden feature है और कैसे आप उनको use कर पाएंगे आगे आपको वीडियो बताने वालों तो दोस्तों वीडियो को उसके मत करीगा वीडियो को पूरे देखेगा तो ये आप समझपाएंगे चलते हैं आगे मैरे डाम सनी अरो और आपका स्वागत है मेरे जैनल ऐसे टेक में तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताए मैं आपको बताना लाओ बिक्सवी के कमाल के hidden feature तो उसके लिए मैं आपको सबसे बिले उसके यूज करके बताऊंगा और बाद में बताऊंगा कैसे आप उसको यूज इनेबल कर पाएंगे तो यहां पर आप देखेंगे Hi Bixby Good morning तो आप देख सकते सिर्फ मैंने good morning कहने पर कितना कुछ वहां पर आटोमेटिक हो गया सिर्फ मैंने good morning कहा उसके बाद आटोमेटिक सारी चीज़े वर्क करने लग गई तो यह है अभी आज का hidden feature जो कि मैं आपको बताने वालों कमांड का related और आपको आगे और भी करके बताने वालों Hi Bixby Selfie तो आप देख सकते हैं यह आटोमेटिक सेल्फी भी आ गई हो सेल्फी भी हाँ पर क्लिक हो गई है ऐसी ही अगर आपको और भी कुछ करना है तो आप अपने साब से कमांड सेट करेंगे और वो function वहाँ पर वर्क करेगा Like Hi Bixby Movie Time Hi Bixby Movie Time Your device is set to silent I turned on do not disturb Done तो आप देख सकते हैं मैंने अब उसको बोला Movie Time Movie Time के साब से जो भी मैंने वहाँ पर कमांड को सेट करके राकी थी वह आटोमेटिक वहाँ पर कमांड एक्टिवेट हो गई तो वसी का Pixby में आप सेट कर सकते हैं अपने साब से और वो काम आपका हो जाएगा अब इस option को इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा यहाँ जाना है Bixby वाले option पर आप जाएंगे तो पहले तो आपको डारेट ऐसा खुलने वाला है अगर आप यहाँ सेटिंग पर भी चलने जाएंगे तो कुछ नहीं खुलने वाला यह वर्क नहीं करने वाला तो उसको इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा Galaxy Store पर जाने क्या आपको करना क्या है यहाँ पर को सर्च माल लेना है उपर Bixby का आपको उपर यहाँ पर सर्च माल लेना है Bixby तो यह अगर आप वहाँ से डारेक जाएंगे तो यह फीचर आपको नहीं मिलने वाला जब तक आप इसको सर्च करके ओपन नहीं करेंगे तो नहीं मिलने आपको ओपन कर लेना है आप Bixby जाकर सर्च दूढ लेना है तो यह Bixby आपको ओपन कर लेना है यहाँ से सिंपल तरीके से अब यह Bixby हो गया है तो यहाँ पर आपको डिस्कवर वाला जो आप्शन मिल जाएगा यह वो आपको पहले नहीं मिल रहा है ठीक है यह हो गया है यहाँ पर आपको करना क्या है यहाँ त्री डॉट्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नए आपको नए आप्शन मिल रहागा चैरी हो गही है, तो आप यहाँ पर अपना खुद का भी कमांड बना सकते हैं, लाइक मुझे अभी sound को off करना है, या आप देखने sound तो off ही है, तो अगर मुझे वीडियो को रिकारड करना है, तो मैं सिर्फ वीडियो बोलूँगा और वो रन हो जाएगा, कैसे, हाई विग्स भी, वीडियो, तो आप देख रहे होंगी, अक्तिविटी रन हो गई है, आप एक कमांड पर कितनी चाय एक्टिविटी को यहाँ पर रन कर सकते हैं, आप देख गुड मॉर्णिंग से लेटेड प्राटिक्टिविटी से लेटेड अगर आप ड्राइब कर रहे हैं तो यह सब चीज़े आप यहां पर आट्मेटिक हो जाएगी सिंपल यह उस पर जाना है और यहां पर आपको सेव पर क्लिक कर देना तो सारी अक्टिविटी आट्मेटिक सेव हो जाएगी सिर्फ आपको क्या बोलना रहेगा I am going out तो साब आटमेटिक on हो जाएगा आपको ऐसे यहाँ पर कमांड को मिल जाएंगी बहुत सारी लाइक यहाँ पर home, work लाइक मुझे work के लिए set करना तो मैंने आप आप work office set कर दिया ठीक है I fix me work तो जैसी मैंने work को फोला आटमेटिक सारी activity काम हो गई आप देख रहे होंगे, turn on हो गया, turn off हो गया Bluetooth हो गया और set ringtone 0% हो गया तो यह आटमेटिक यहाँ पर काम हो गया सिंपल एक कमांड से अगर आपको खुद कर यहाँ पर कमांड बनानी हो तो आपको यहाँ प्लस पर क्लिक करना है प्लस पर क्लिक करने के तो आपको कमांड का नाम देना है आपने gallery से related बनाना है तो यहाँ पर मैंने gallery लिख दिया या फिर जो भी पहले अपन कमांड देख लेते हैं आप यहाँ add कमांड पर आएंगे तो add कमांड के लिए आप चाहें तो यहाँ बोल के भी बनाना या settings related यह system पर मैंने क्लिक कर लिया अब increase the volume, set the volume, take a screenshot या जो भी हो आपको यहाँ पर बनाना है like मैंने यहाँ पर बनाया take a screenshot ठीक है अब मैंने इसका नाम क्या लिखा अब मैंने यहाँ लिख दिया copy कुछ unique नाम दे दिया मैंने यहाँ पर copy लिख दिया और मैंने इसको यहाँ पर आप चाहो तो उसमें और भी कुछ command और add करना तो add कर सकते हैं और साथ में अगर आप चाहते हैं कि आपको show ना हो नीचे तो आप वो भी हटा सकते हैं और अगर आप चला के देखना चाहें तो run भी कर सकते हैं like मैंने आपर कर दिया save अब मैंने इसको save कर दिया मुझे इसका screenshot लेना है अब मैं क्या बलूँगा hybixby copy hybixby copy तो आप देखेंगे यह screenshot ले लिया गया है तो बहुत ही शांदा रहे वाला फीचर है ऐसे से unique keyword यहां पर यूज कर सकते हैं जाकि किसी को पता ही नहीं चले आपको बोलने पर काम कर रहा है जो आप बोलोंगे वहां पर activity अपने साब से सेट कर सकते हैं like add a command पर गए फिर select a command पर गए अब यहां पर आपको क्या चाहिए आप ऐसा कौन सा चीज डालना है आपको जिसको आपको देखके मज़ा आ जाए मतलब लोगों को दिखाने में मज़ा आ जाए तो आप यहां से अपने साब से देख लो या जो चीज तुमें अच्छी लग रही हो तो वह कर लो like what's up पे गाए call mom on what's up video call on what's up text mom on what's up तो आपको यहां पर जैसा भी इसको शो करना है वह देख लो तो like मैंने यहां पर करा show what's up message मैंने यहां पर show what's up message ले लिया और मैंने क्या बोला view ठीक है यहां पर यहां पर इसको save कर दिया अब क्या होगा हाई विक्स भी व्यू आप देख रहे होंगे सब यहां पर खुल गया तो आप ऐसे इसको यूज कर सकते हैं जोन से भी command आप जोन से भी app में जाना चाहें अगर like मेरे को यहां पर लिखा मैंने दो चार activity एक साथ करता मैं आप पर गया possible da alcanz आने यहां पर लिखा में दो चार activity आ को इखटे करके दिखाने वाला हूं लाइक मैंने आपर setting पो गया तो expensive गया तो setting कव्या व्यूंत घरिक्ट टीम अगे मैं यहां पर बोल के निकते हो करता हूं इंक्रीज वॉल्यूम इंक्रीज वॉल्यूम ठीक है और उसके बाद इसे डूनोट डिस्टरप ओन यह सब चीजे मैंने चार पांस कमांड लिख दिया अब इसका नाम लिखा मैंने माई कमांड या फिर बोलेंगे माई अब मैंने लिख दिया इसको माई टाइम और मैंने यहां पर कर दिया सेव ठीक है अभी आप देखेंगे यहां पर सब कुछ मेरा यहां पर वाइफाई भी बंदे ब्लुटूट भी बंदे और वॉल्यूम वॉल्यूम सब कमें अब मैं क्या बोलूंगा हाई बिक्स भी माई हाई बिक्स भी माई टाइम हाई बिक्स भी माई टाइम तो आप देखेंगे वह आटोमेटिक यहां पर काम करना चालू हो गया होगा यह जो जो मैंने बोला उस सब आटोमेटिक यहां पर काम हो गया है इंक्रीज वॉल्यूम हो गई है जितना भी लेवल तक हुआ है ठीक ह तो आप अपने साब से कमाड बना के एक बार में इसको यूज कर सकते हैं उमीद है कि आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह पहले से फिक्षत पता था तो मुझे कमेंटर रहे जरूर बताना तो थेंक्यू दोस्तों दोस्तों जो उमीद है कि आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको मेरी वीडियो र्यल और पसंद आइए तो प्लीज था जरूर करें और अगर आपको लगता होँ तो मैरी जोडि़ी कुछ कभी तो मुझे डिस्ल iTunes कर सकते हैं या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछने चाहते हैं इस विडियोजे लेटेड या कुछ भी आप मुझे प्यारिकली कमेंट करके पूछ सकते हैं और सबसे जरूरी जिस दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज या चैनल सब्सक्राइब करना ना वो ले और हो सके तो मुझे इंस्टागाउम फेजु फॉलो करना भी ना वुरस का लिंक आपको नीशी डिस्क्रिप्शन में जाए तो थेंगी दोस्तों